नमस्कार आप सभी का Anil classes यूट्यूब चैनल पर बहुत ही बड़ी न्यूज़ आप सभी के लिए है कि विद्या संबलन योजना के तहत गेस्ट फैकल्टी पर जो अध्यापक लगाए जाएंगे उसकी विज्ञप्ति आज जारी हो चुकी है। तो उस विज्ञप्ति के अंदर क्या शर्तें रहेगी, कौन गेस्ट फैकल्टी के लिए योग्य है और कौन और कब से आवेदन शुरू होंगे, इसकी संपूर्ण जानकारी मैं इस वीडियो में आपको देने वाला हूं। तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, और यदि इसकी आप पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं, विज्ञप्ति प्राप्त करना चाहते हैं, तो डिस्क्रिप्शन के अंदर मैं जो हमारे टेलीग्राम ग्रुप है उसका लिंक दे रहा हूं, उसको ज्वाइन करें, जहां पर आपको ये संपूर्ण पीडीएफ साथ में शपथ पत्र वगैरह है जो भी मिल जाएंगे। तो चलिए देखिए, बिल्कुल ये अभी आज ही 17 अक्टूबर 2022 को विज्ञप्ति जारी हुई है कार्यालय निदेशक माध्यमिक शिक्षा Rajasthan बीकानेर से। वित्त एवं सामान्य वित्तीय लेखा के तहत जिन विद्या सम्मेलन योजना के अंतर्गत पात्र अभ्यर्थियों को गेस्ट फैकल्टी के रूप में लगाया जाना है, उक्त योजना के तहत लगाए जाने वाले शिक्षकों के पदों और योग्यता शर्तें नियमानुसार रहेगी। देखिए क्या है भाई, विद्या सम्मेलन योजना के तहत लगाए जाने वाले पद और योग्यताएं व्याख्याता विभिन्न विषयों के लगाए जाएंगे, वरिष्ठ अध्यापक, अध्यापक लेवल टू, अध्यापक लेवल वन और प्रयोगशाला सहायक और शारीरिक शिक्षा शिक्षक, इन सभी की भर्ती गेस्ट फैकल्टी के माध्यम से की जाएगी। देखिए इसके अंदर क्या लिखा है भाई, सेवानिवृत्त शिक्षक गेस्ट फैकल्टी के रूप में लगाए जाने हेतु पात्र होंगे, बशर्ते उनके आवेदित पद की न्यूनतम वांछित योग्यता अर्जित की हो। योग्यता होनी जरूरी है, बाकी जो रिटायर हो चुके हैं उन्हें भी लगाया जा सकेगा। इसके अलावा न्यूनतम आयु आवेदित पद से संबंधित सेवा नियमों वर्णित प्रावधानों के अनुसार है और निजी अभ्यर्थी भी लगाए जा सकते हैं, यानी जो सेवानिवृत्त है या सेवा नहीं दी है, अभी बेरोजगार है, उनको भी लगाया जा सकता है। बिल्कुल निजी अभ्यर्थी का मतलब बेरोजगार साथियों से है। तो अध्यापक लेवल वन और टू के लिए सेवानिवृत्त शिक्षकों हेतु रीट की परीक्षा उत्तीर्ण करने की बाध्यता नहीं है, लेकिन जो निजी अभ्यर्थी हैं यानी जो बेरोजगार है उनके लिए रीट पात्र होना जरूरी है। सेवानिवृत्त अध्यापक है वो पैंसठ वर्ष से अधिक आयु वाले पात्र नहीं होंगे, केवल पैंसठ वर्ष तक ही पात्र है। तो ये थी पात्रता। इसके अलावा देखिए, भाषा विषयों को छोड़कर शेष विषयों के लिए अंग्रेजी माध्यम विद्यालय में अंग्रेजी माध्यम कक्षाओं के लिए गेस्ट फैकल्टी के रूप में लगाए जाने हेतु संबंधित पद विषय के लिए सेवा नियमों प्रावधित न्यूनतम शैक्षणिक वांछित अर्हता अंग्रेजी माध्यम में अर्जित की जानी अनिवार्य है। यदि इंग्लिश मीडियम में लगना चाहते हैं तो अंग्रेजी माध्यम होना जरूरी है। आगे देखते हैं रिक्तियाँ कितनी खाली है। विद्या सम्मेलन योजना के अंतर्गत गेस्ट फैकल्टी के रूप में विद्यालयों में स्वीकृत किंतु स्पष्ट रिक्त पद पर ही लगाया जाएगा। स्वीकृत पद हो चुके हैं और खाली पड़े हैं उन सभी पर लगाया जा सकता है, मतलब बहुत ही बड़ी भर्ती है। इसके अलावा अंग्रेजी माध्यम में भी ये लगाया जा सकता है। इसकी बात है रिक्तियों का प्रकाशन, विद्यालयवार विषय रिक्त का अवलोकन संबंधित पीओ, विद्यालय की नोटिस बोर्ड, क्षेत्र और ग्राम के सार्वजनिक स्थान, जिला शिक्षा अधिकारी मुख्यालय, माध्यमिक प्रारंभिक शिक्षा कार्यालय, यानी जहां पर आपके जिले के जो माध्यमिक और प्रारंभिक शिक्षा कार्यालय वहां पर, या ये जो वेबसाइट है education dot Rajasthan government in, इस पर भी किया जाएगा। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कितने पद है। आवेदन की प्रक्रिया क्या रहेगी देखिए, किसी भी पद हेतु पैंसठ वर्ष की आयु के सेवानिवृत्त शिक्षक निजी अभ्यर्थी जो उस पद की पात्रता रखते हो निर्धारित प्रारूप में पूर्ण भरा हुआ आवेदन पत्र समस्त आवश्यक दस्तावेज संलग्न कर विभाग द्वारा निर्धारित की गई समय सारणी के अनुसार अंतिम तिथि तक विद्यालय समय में संबंधित विद्यालय के प्राचार्य या पीओ को स्वयं व्यक्ति सह विद्यालय में उपस्थित होकर प्रस्तुत करेंगे। यानी उन्हें खुद को जाकर के ही उसी पीओ कार्यालय में देना होगा जिस विद्यालय में वो लगना चाहते हैं। वरीयता का निर्धारण क्या देखिए, गेस्ट फैकल्टी के लगाए गए आवेदन पत्रों की जांच के उपरांत विद्यालय विषयवार प्रकाशित किए गए रिक्त पदों हेतु विषयवार वरीयता सूची का प्रकाशन संबंधित प्राचार्य पीओ द्वारा किया जाएगा। वरीयता सूची पद की वांछित न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता के प्राप्तांकों का पिचहत्तर प्रतिशत और पर शैक्षणिक योग्यता के प्राप्तांकों का पच्चीस प्रतिशत अंक बार जोड़कर किया जाएगा। यानी जो आपकी जो बीए है, ट्वेल्थ है, उनका आधार पर तो आपके पिचहत्तर प्रतिशत अंक जुड़ेंगे और आपके बीएड है, बीएसटीसी है, उसके आधार पर पच्चीस प्रतिशत अंक उसमें जुड़ने वाले हैं। तो ये पिचहत्तर पच्चीस का रेस्क्यू आपका रहेगा। समान अंक प्राप्त होने की स्थिति में अधिक आयु के अभ्यर्थी को वरीयता में कम आयु के अभ्यर्थी से ऊपर रखा जाएगा। गेस्ट फैकल्टी चयन हेतु किसी भी स्तर पर साक्षात्कार नहीं लिया जाएगा। तो साक्षात्कार का इस बार कोई भी प्रावधान नहीं है, यानी इंटरव्यू नहीं होगा भाई। परिवेदना प्रस्तुत करना, देखिए क्या है, पात्रता और वरीयता के संबंध में किसी तरह की परिवेदना है तो वो जिला शिक्षा अधिकारी कार्यालय में सात दिवस में प्रस्तुत कर सकते हैं। जिला स्तर परिवेदना समिति ये रहेगी, इसमें होंगे मुख्य जिला शिक्षा अधिकारी अध्यक्ष और जिला शिक्षा अधिकारी मुख्यालय माध्यमिक सदस्य, जिला शिक्षा अधिकारी मुख्यालय प्रारंभिक वाला ही सदस्य, संबंधित ब्लॉक का मुख्य ब्लॉक शिक्षा अधिकारी वो भी सदस्य होगा। ठीक है, तो इसमें तो कोई भी प्रॉब्लम हो तो वहाँ आप माना कि अपना आवेदन कर सकते हैं। विद्या सम्मिलन योजना के तहत मानदेय कितना मिलेगा, यानी कितना वेतन मिलने वाला, देखिए भाई विद्या सम्मिलन योजना के तहत लगाए जाने वाले गेस्ट फैकल्टी के पदवार प्रति घंटा साठ मिनट का मानदेय निम्न है। अध्यापक लेवल प्रथम या और लेवल द्वितीय दोनों ही कक्षा एक से आठ के लिए पात्र है, तीन सौ रुपये प्रति घंटे, यानी अधिकतम इक्कीस हजार रुपये उनको मासिक मिलेंगे। वरिष्ठ अध्यापक ये कक्षा नौ से दस के लिए पात्र रहेगा, साढ़े तीन सौ, तीन सौ पचास रुपये घंटे के अधिकतम पच्चीस हजार रुपये देय होंगे। प्राध्यापक ग्यारह से कक्षा बारह के लिए, यानी ये व्याख्याता है, चार सौ रुपये प्रति घंटा, कुल तीस हजार रुपये अधिकतम उनको देय होंगे। प्रयोगशाला सहायक तीन सौ रुपये के हिसाब से इक्कीस हज़ार रुपये और शारीरिक शिक्षा का शिक्षक लेते हैं तो भी तीन सौ रुपये के हिसाब से इक्कीस हज़ार रुपये उनको देय होंगे। तो यदि आपके पास योग्यता है तो आप इसमें ज़रूर आवेदन कर रहे हैं, बहुत ही अच्छा इसके अंदर वेतन है। अन्य शर्तें क्या है देख लीजिए। चयनित अभ्यर्थी को गेस्ट फैकल्टी के पद पर लगाए जाने हेतु प्रस्ताव में सात दिवस में सहमति प्रदान करनी होगी और प्राचार्य पीयू द्वारा नियत की गई दिनांक और समय पर वे कार्य करने में उपस्थित होंगे। ठीक है, निर्धारित अंतिम तिथि तक सहमति नहीं दिए जाने पर वरीयता सूची के अग्रिम क्रमांक के अभ्यर्थी को गेस्ट फैकल्टी के रूप में लगाया जा सकता है। यानी सात दिन के अंदर ये आपने सहमति नहीं दी कि मैं आ रहा हूँ तो आपका पद जो चयन था वो रिजेक्ट हो जाएगा और अगले अभ्यर्थी को ले लिया जाएगा। गेस्ट फैकल्टी के क्षेत्र में सत्रांत और नियमित प्रक्रिया से पद भरे जाने पर जो भी पहले हो तक के लिए पूर्णतः अस्थायी तौर पर लगाया जाएगा। यानी आप इसमें कब तक रहेंगे, तो इसमें आप जब तक आप जिस पद पर हैं वो पद नहीं भरा जाए या छत्र का अंत नहीं हो जाए, यानी दो हज़ार जो ये बाईस तेईस का सत्र चल रहा है इसका एंड है वह मई में है, तो पंद्रह मई तक आपका ये रहेगा। कितने भाई? पंद्रह मई तक, या यदि पद पहले भर जाता है तो वहाँ तक। गेस्ट फैकल्टी में लगाए गए निजी और सेवानिवृत्त शिक्षकों को उन्हीं दिशा निर्देशों का रखा जाएगा जो वित्त विभाग के परिपत्र तीस मार्च दो हज़ार इक्कीस में वर्णित है। ये परिपत्र भी जारी हो चुका है, इसके अंदर जो नियम है उसके अनुसार आपका होगा। गेस्ट फैकल्टी का अवलोकन है वो प्राचार्य पीयू द्वारा किया जाएगा। निम्न कार्यकुशलता, दुराचार, अनियमितता यदि समय पर नहीं आते हैं और कार्य से अनुपस्थिति की दशा में पीयू द्वारा बिना कारण बताए गेस्ट फैकल्टी के रूप में विमुक्त भी कर दिया जाएगा। यदि आप पीयू से बना करके नहीं चलते हैं और समय पर स्कूल नहीं आते हैं या आपका कार्य सही नहीं है तो आपको बिल्कुल हटाया जा सकता है। तो इसके लिए योग्यता होनी और समय का पाबंद होना भी जरूरी है भाई। क्या चाहिए देखिए, टाइम टेबल यानी आपका फॉर्म कब से भरा जाएगा, दिनांक एक ग्यारह दो हज़ार बाईस तक विज्ञप्ति और रिक्तियों का प्रकाशन हो जाएगा। कहाँ कहाँ पद खाली है इसकी सूचना आपको मिल जाएगी। कब तक भाई? एक नवंबर यानी दीपावली के तुरंत बाद दो ग्यारह से चार ग्यारह दो हज़ार बाईस तक विद्यालय समय में आपको आवेदन करना है। आवेदन की तिथि क्या है? दो नवंबर से चार नवंबर तक आपको अपने नज़दीकतम विद्यालय जहां आप काम करना चाहते हैं उस विद्यालय में आवेदन करना है। दिनांक पाँच ग्यारह दो हज़ार बाईस को प्राप्त आवेदनों की सूची प्रकाशित की जाएगी स्कूल में, और दिनांक सात ग्यारह को पात्रता की जांच और वरीयता सूची बनाई जाएगी, अस्थायी और जारी की जाएगी। ठीक है, दिनांक नौ ग्यारह को आपत्तियां मांगी जाएगी कि यदि आपको लगता है इसमें कुछ गलत हुआ है तो आपत्ति दर्ज करा सकते हैं। दिनांक दस ग्यारह को अंतिम वरीयता सूची बनाई जाएगी जो स्थायी होगी, और दिनांक ग्यारह को मूल दस्तावेजों की जांच की जाएगी, यानी ग्यारह नवंबर तक ही आपको इसमें ले लिया जाएगा। दिनांक बारह नवंबर को आदेश जारी होगा और दिनांक उन्नीस ग्यारह दो हज़ार बाईस को कार्यग्रहण की अंतिम तिथि है, यानी बारह तारीख से लेकर के उन्नीस तारीख, यानी इन सात दिनों के अंदर आपको कार्यग्रहण करना होगा। यानी उन्नीस नवंबर 2022 से पहले पहले आपको इसमें ज्वाइनिंग मिल जाएगी। आप देख पा रहे हैं गौरव अग्रवाल आईएएस निदेशक माध्यमिक शिक्षा प्रारंभिक पंचायती राज विभाग के द्वारा ये विज्ञप्ति जारी की गई है, जिसमें मैंने आपको संपूर्ण जानकारी दी। और भी यदि आपको कोई शंका है तो ज़रूर मुझे कमेंट बताएं। इसके अलावा ये आवेदन का प्रारूप है जो इस पीडीएफ में संलग्न है, तो पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम समूह पर मिल जाएगी, जहाँ पर जिसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक है। इसके साथ आपको ये शपथ पत्र भी भर करके देना होगा। इन सभी में आवेदन कैसे करना वो भी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा। तो ये इस तरह से सत्यापन शपथ पत्र रहेंगे और ये इस तरह से विज्ञप्ति रहेगी जिसको जारी होने वाली है, और इसके आवेदन है उसकी डेट आप याद रखें दो नवंबर से चार नवंबर। तो धन्यवाद, बेस्ट ऑफ लक। वीडियो यदि अच्छा लगा है तो लाइक करें, शेयर करें और ऐसी लेटेस्ट अपडेट से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल पर जरूर बने रहें। धन्यवाद।